Hello friends, welcome once again और आपका स्वागत है एक बार फिर से आपकी इसी श्रृंखला में। इसमें हमने क्या किया था, इसमें हमने कल टेन क्वेश्चंस किए थे और बहुत ही अच्छा रिस्पांस रहा आप सभी का। आप सभी लोगों ने बहुत लाइक किया उसको, उसके लिए thank you so much. और चलिए चलते हैं हमारी आज जो नेक्स्ट टेन क्वेश्चन है हमारे बचे हुए, आज हम उनको समझने का प्रयास करेंगे, उनको करेंगे। और आप एक चीज़ को ट्राई कीजिएगा मेरे कहने से, क्योंकि अगर आपको देखो एग्ज़ाम देना है तो वहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग ये होती है कि आपको क्वेश्चन को पढ़ना आना चाहिए। तो आप ट्राई कीजिएगा कि आप मुझसे पहले क्वेश्चन को पढ़ के और अपने मन में उसका आंसर सोच के रखें और उसके बाद आप उसको मतलब मिलाएं कि आपके कितने आंसर सही होते हैं और आपके जितने भी आंसर सही होते हैं प्लीज़ कमेंट सेक्शन में उसको लिख के बताइएगा। हार्वर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत में कौन सी बुद्धि प्रकार समाहित किए गए हैं? यानी कि जो हार्वर्ड गार्डनर ने बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया है उनके हिसाब से बुद्धि बहुत सारे प्रकार की होती है, एक प्रकार की कोई एक एंटिटी उसमें नहीं होती है। तो इसको देखेंगे हम, इसमें विश्लेषणात्मक भाषाई बुद्धि दी है उन्होंने, स्थानिक भी दी है लेकिन विश्लेषणात्मक नहीं दी है, तो ये हमारा ऑप्शन कट जाएगा। नेक्स्ट है इसमें सृजनात्मक, विश्लेषणात्मक, व्यवहारिक। ओके, तो इसमें भी हमारा क्या है, एनालिटिकल है, इसलिए ये भी आपका क्रिएटिव बुद्धि उन्होंने नहीं दी है। ओके, तो ये भी कट जाएगा। उसके बाद है हमारा भाषाई, तार्किक या गणितीय और संगीतिक, ये तीनों बुद्धि उन्होंने दी है। यानी कि जो भाषा में अच्छा होता है वो उसके पास भाषाई बुद्धि होती है, जिसकी गणना तर्क बहुत अच्छा होता है उसके पास तार्किक बुद्धि होती है, और जो संगीत या कला में बहुत अच्छा होता है उसके पास कौन सी बुद्धि होती है, संगीतज्ञ बुद्धि होती है। तो हमारा ऑप्शन इसमें सही कौन सा हो जाएगा, सी, और ये भी फिर हमारा आंसर गलत हो जाएगा। तो देखते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखेंगे, बच्चों में जेंडर रूढ़िवादिता को खंडन निम्नलिखित में से किसके प्रयोग को टालना चाहिए? यानी कि बच्चों में जेंडर रूढ़िवाद के खंडन हेतु, यानी कि रूढ़िवाद को खत्म करना, क्या करना हमें, ब्रेक करने के लिए, उसको तोड़ने के लिए, ताकि बच्चे रूढ़िवादिता से ऊपर उठें, तो हमें इसके लिए किसका प्रयोग टालना चाहिए। हम उनके मतलब सामने ऐसे एग्जाम्पल्स को रखेंगे, ऐसे एग्जाम्पल उनको बताएंगे जिससे कि वो लड़के लड़कियों में या जो रूढ़िवादी सोच है उसमें फ़र्क करें और वो मतलब सभी को समान दृष्टि से देखें। तो देखते हैं इसमें, इसमें इसका ध्यान रखना है आपको किसको टालना है, यानी कि निगेटिव पॉइंट आपको इसमें ढूंढना पड़ेगा। तो अन्य जेंडर के बच्चों के साथ संयुक्त प्रयास करना, क्या करना हमें उसके साथ, यानी कि संयुक्त प्रयास करना, अन्य जेंडर के बच्चों के साथ संयुक्त प्रयास करना, यानी कि सभी जेंडर, यानी कि गर्ल्स हो चाहे बॉयज़ हो चाहे कोई भी हो, सभी जेंडर को एक साथ लेके उनके साथ प्रयास करना रूढ़िवादी सोच को ख़त्म करने का। तो ये हमारा सही ऑप्शन है। और हमसे क्या पूछा, हमसे गलत पूछा है। गैर रूढ़िवादी गतिविधियों से जुड़े वयस्कों से अनावरण, यानी कि जो भी गैर रूढ़िवादी जो गतिविधियाँ हैं उनको मतलब बच्चों को दिखाना, जैसे कि अपोजिट काम कराना, जैसे कि मम्मी हमेशा घर में क्या करती है, खाना बनाती है, पापा हमेशा ड्यूटी जाते हैं, तो इनको अपोजिट रोल में बुक्स में भी इस तरीके से आपको चित्र मिलेंगे, तो ये भी हमारा सही ऑप्शन है। उसके बाद है लड़कियाँ कला में अच्छी होती हैं और लड़के गणित में उत्कृष्ट होते हैं जैसी वर्गीय उक्तियों का प्रयोग करना, तो इसका प्रयोग करना नहीं बल्कि हमें नहीं करना चाहिए। इसका प्रयोग क्या करना चाहिए, इसके प्रयोग को हमें टालना चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसे बोलोगे कि लड़कियाँ कला में अच्छी होती हैं और लड़के गणित में अच्छे होते हैं, तो इससे आप क्या करोगे, स्टीरियोटाइप को बढ़ावा दोगे, ना कि आप उसको कम करोगे। क्योंकि हमें किसी का भी जेंडर ये डिसाइड नहीं करता है कि वो व्यक्ति इस काम के लिए बना है। आजकल आपने देखा होगा लड़कियाँ भी सारे काम करती हैं और लड़के भी काफ़ी सेफ या जो भी है खाना वाना बनाने में भी काफ़ी अच्छे होते हैं। तो इस तरीके की हमें चीज़ें बच्चों से नहीं बतानी चाहिए, है ना। तो ये हमारा ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, ऑप्शन सी। डी भी हम देख लेते हैं, विविध जेंडरों के बारे में जन्मजात क्षमताओं की सामाजिक अभिज्ञता और समालोचनात्मक चर्चा, यानी कि जो हमारे जेंडर हैं समाज में उनके ऊपर मतलब चर्चा करना, उनसे डिस्कशन करना बच्चों से, तो ये भी हमारा एक जेंडर स्टीरियोटाइप को हटाने का बढ़िया ऑप्शन है। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है आपका आजकल अभिकथन और तर्क जैसे कुछ ये क्वेश्चंस दिए जाते हैं, बहुत ही ईजी होते हैं, बिल्कुल भी आपको घबराना नहीं है इसमें, बस आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए और आपको चीज क्वेश्चन को समझ आना चाहिए, उसके अलावा कुछ भी नहीं होता है। पढ़ेंगे हम इसमें, एक अध्यापक को अपनी कक्षा में वैयक्तिक भिन्नताओं को पोषित नहीं करना चाहिए। अब यहाँ पे अगर ये होता कि पोषित करना चाहिए तो आपका ये आंसर सही हो जाता, बट इन्होंने क्या कह दिया, पोषित नहीं करना चाहिए। ओके, तो यहाँ पे ये हमारा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, क्योंकि हमें सभी का ध्यान रखना पड़ेगा, सभी को समझना पड़ेगा, कक्षा में वैयक्तिक भिन्नताओं को आपको स्थान देना पड़ेगा। तो ये हमारा ए क्या हो गया, इसमें गलत हो गया। अब हम तर्क देखते हैं इसका क्या दिया इन्होंने। प्रगतिशील शिक्षण का उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि सभी बच्चों को एक रूपी तरीके से निर्देश दिए जाएं। एक रूपी तरीके से कभी भी निर्देश सभी को नहीं देने चाहिए। सभी की अलग-अलग अपनी सिचुएशंस होती हैं, सबकी संस्कृति समाज अलग होता है, सबकी अपनी अलग ज़रूरतें होती हैं, सबके समझने के तरीके अलग होते हैं। तो हमें क्या करना चाहिए, हमें उन्हें विविध प्रकार से जिसको जिस तरीके से समझ आ रहा है उस तरीके से बच्चों को समझाना चाहिए। तो ये आने की दोनों ही ऑप्शन यहाँ पे हमारे गलत है। तो आपका इसमें कौन सा डी सही हो जाएगा, ए और आर दोनों ही आपके क्या है, गलत है। ओके, चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है आपका राष्ट्रीय शिक्षा नीति एनईपी 2020 में आकलन के संदर्भ में विद्यार्थियों के लिए किस प्रकार की प्रगति पत्र प्रस्तावित किया गया है, यानी कि जो हमारी अभी एनईपी 2020 आई है उसमें किस तरीके का, तो उन्होंने बोला है कि मतलब आपको जितनी भी मतलब बच्चे का जितना भी विकास है, चाहे फिर वो मानसिक है, शारीरिक है, या फिर मतलब नैतिकता के क्षेत्र में है, तो जितना भी, चाहे फिर वो कोई एक्टिविटीज़ के द्वारा, तो वहाँ पे इन्होंने कहा है कि 360 डिग्री यानी कि बहुआयामी मल्टी डायमेंशनल आपको बच्चे का असेसमेंट करना है। यानी कि हर क्षेत्र में सिर्फ आपको पेपर और कॉपी वाला टेस्ट के आधार पर बच्चे को डिसाइड नहीं करना, आपको उसके हर क्षेत्र को, हर पार्ट को देखना पड़ेगा। यानी कि 360 डिग्री और बहुआयामी प्रगति पत्र बनाइए। आप देखिए वो स्पोर्ट्स में कैसा है, वो कल्चरल एक्टिविटीज़ में कैसा है, वो पढ़ने में कैसा है, वो स्पीच में कैसा है, सारी चीज़ों को मिलाकर हमें क्या करना पड़ेगा, बच्चे का आपका रिपोर्ट कार्ड होना चाहिए। तो हमारा ऑप्शन इसमें सी सही हो जाएगा। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है आपका, निम्न में से कौन से प्रश्न आलोचनात्मक सोच का मूल्यांकन करते हैं। अब आलोचनात्मक सोच क्या होती है, जहाँ पर बच्चा अपना दिमाग लगाए, जहाँ पर बच्चे दिशाओं में सोचे, अपना सोच के आपको आंसर दे, उसका माइंड चले, तो वो आपकी होती है आलोचनात्मक, जहाँ पे रटना नहीं होता है, मेन चीज़ ये है। तो यानी कि ए प्लस आ प्लस बा का सो, यानी कि ए प्लस बी का स्क्वायर क्या होता है, तो ये तो रटी रटाई चीज़ है, ये हमारा गलत हो जाए। मीथेन का रासायनिक सूत्र ये भी बच्चा रट लेगा। भोजन की कमी के विभिन्न कारण क्या हो सकते हैं, अब इसमें बच्चा क्या करेगा, बच्चा इसमें दिमाग लगाएगा, इसमें सोचेगा, तो यही हमारा इसमें आंसर हो जाएगा। इस तरीके से आपको छोटी-छोटी चीज़ों से, छोटे-छोटे क्लू से आपको आंसर्स को पकड़ना होता है। डी है आपका हिमनद के निक्षेपण को क्या कहा जाता है, तो ये भी बच्चे ने रट रखा होगा, हिमनद के निक्षेपण को क्या कहते हैं बता देगा आपको। आंसर इसमें आपका जो सही हो जाएगा वो आपका ऑप्शन हो जाएगा सी। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट, एक भाषा कक्षा में वह विद्यार्थी जिन्हें वाचन वैफल्य यानी कि जिनको बोलने में दिक्कत है, ओके, उनके सफल समावेशन हेतु निम्न में से किस टेक्निक का इस्तेमाल करने से बचना चाहिए। यानी कि एक बच्चा है, उसको बोलने में कठिनाई होती है, तो उसको पढ़ाने के लिए उसको मतलब हम इंक्लूड कर सके क्लास में, उसको अलग थलग फील ना हो, उसके लिए हमें कौन सी टेक्निक का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, यानी कि बचना चाहिए। इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा समझना होता है आपको। अगर यहाँ पे इस्तेमाल करना तो हमारा आंसर चेंज हो जाता, बट उन्होंने कहा है इस्तेमाल करने से बचना, यानी कि नहीं करना चाहिए। चलो हम पढ़ते हैं इसके ऑप्शंस को। हस्तलिखित कार्यों को जमा करने की सख्त समय सीमा निर्धारित करना। अब जब बच्चे को बोलने में दिक्कत है तो उसको लिखने में भी दिक्कत होगी, तो उनको समय सीमा निर्धारित करना एकदम सख्त, और सख्त तो हमें बच्चे के प्रति कभी भी नहीं होना है। ओके, तो हमारा यही आंसर इसमें सही हो जाएगा। बाद बाकी को भी पढ़ लेते हैं। कक्षा में नोटिस बनाने की जगह आवाज़ रिकॉर्डर के इस्तेमाल की अनुमति देना, यानी कि कक्षा में नोटिस बनाने की जगह आवाज़ रिकॉर्डर के इस्तेमाल की अनुमति देना, यानी कि आप उसको क्या करोगे, एक हेल्प कर दोगे ताकि वो आवाज़ रिकॉर्डर के इस्तेमाल से सुन ले। उसके बाद हस्तलिखित के बजाय टाइप और मुद्रित, यानी कि वो लिखने में उसको दिक्कत है, वाचन करने में दिक्कत है, तो आप क्या करोगे, टाइप करवा के उसको मतलब जो मटेरियल है उसको दे दोगे।
उसके बाद है आपका व्यक्तिक गति के अनुसार पठन और लेखन के अवसर, यानी कि वो अगर धीमे पढ़ पाता है तो उसको उस तरीके की गति के अवसर प्रदान करना, ये तीनों ही आपके सही हैं और सही हैं, इसलिए ये तीनों गलत हैं। तो इसमें हमारा जो सही हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ए ऑप्शन। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है आपका अधिगम संबंधी वह कठिनाई जिसमें कम देर तक ध्यान केंद्रित हो पाए, आवेगशीलता हो और निराशाओं के प्रति कम सहिष्णुता हो, निम्नलिखित में से किसकी ओर इशारा करती है? यानी कि बच्चे होते हैं, आपने देखे होंगे, उनका अटेंशन एक जगह टिकता नहीं है और जरा सा काम कर लिया फिर वो किसी और काम में लगते हैं। यानी कि ये जो बच्चे होते हैं ये आपके होते हैं अवधान न्यूनता अति सक्रियता बेकार, यानी कि अटेंशन डेफिसिट हाइपरसिटी डिसऑर्डर होता है ये बच्चों में, तो वो बच्चे जो टिक के नहीं बैठ पाते हैं। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से वह कौन सी स्थिति है जिसमें तार्किकता अधिगम समस्या समाधान के साथ साथ व्यवहार समायोजन को, जिसमें सामाजिक और व्यवहारिक कौशल सम्मिलित है, महत्वपूर्ण रूप से बाधित रहता है? यानी कि जिसमें बच्चा क्या करेगा, यानी कि वो तर्क नहीं कर पाएगा, अधिगम नहीं, यानी कि समस्या समाधान नहीं कर पाएगा। तो ये सारी चीज़ें किससे संबंधित होती हैं? ये आपकी संबंधित होती हैं किससे? दिमाग से, ठीक है। तो ये श्रवण क्षति नहीं है, दृश्यात्मक भी नहीं है, ये गति भी आपकी बौद्धिक यानी कि इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी है कि अगर बच्चा अधिगम करने में दिक्कत हो रही है उसे, यानी कि दिमाग उसका सही से काम नहीं कर रहा, तार्किकता में दिक्कत हो रही है, वो समस्या मतलब बच्चों के साथ समायोजन नहीं बिठा पाता है, सामाजिकता मतलब जो आपका विकास होना चाहिए था सामाजिक वो भी नहीं हुआ। तो ये आपकी सारी चीज़ें किससे हैं? बुद्धि से संबंधित है, इसलिए आपका ऑप्शन इसमें डी सही हो जाएगा। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है आपका अभिकथन। समावेशन से तात्पर्य है कि अधिगम कठिनाई महसूस करने वाले विद्यार्थी मुख्य धारा विद्यालय में पृथक रूप से सीखे, यानी कि समावेशन, एक तरफ तो आप कह रहे हो कि समावेशन होना चाहिए, एक तरफ आप कह रहे हो कि पृथक रूप से सीखे, तो ये दोनों ही बातें अपोजिट हो गई अपने आप में। समावेशन कहता है कि पृथक रूप से नहीं बल्कि इंक्लूड होके मिल के सीखना, तो ये आपका पहले ही गलत हो गया। कारण देखते हैं इसका। इस प्रकार की रणनीति अधिगम कठिनाई महसूस करने वाले विद्यार्थियों को समाज में प्रतिभागिता के लिए तैयार करती है, बिल्कुल ही गलत। हमें पहले तो ये रणनीति नहीं अपनानी और फिर ये आपको प्रतिभागिता के लिए भी तैयार नहीं करती, तो आपका जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा both A and R are false. Okay, चलते हैं हमारे आज के लास्ट क्वेश्चन पे। अगर सेशन पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और आपकी जो भी क्वेरी है वो आप मुझसे पूछ सकते हैं, और उसके अलावा आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं वो आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। लास्ट क्वेश्चन है हमारा आज का, निम्नलिखित में से कौन सा सृजनात्मकता का महत्वपूर्ण कारक नहीं है? सृजनात्मकता क्या होती है? सृजनात्मकता होती है क्रिएटिविटी, यानी कि जब आपके पास कोई एक समस्या है, ये आप उसको क्या कर रहे हो, आप उसको दिशाओं में सोच के, यानी कि आप इस तरीके से भी सोचो ये होना चाहिए वो होना चाहिए, सारी चीज़ों को देख कर, तो ये हमारी क्या होती है, सृजनात्मकता। तो इसके तो मेन जो होते हैं, एक तो मौलिकता इसमें होनी चाहिए आपकी खुद की, उसके बाद आपका प्रभाव ही होना चाहिए, लचीलापन होना चाहिए। अगर ये वाली हमारी सिचुएशन में ये वाला ट्रिक काम नहीं कर रही तो हम दूसरे तरीके से इसको सॉल्व करने का। लेकिन अभिसारी, कन्वर्जेंट अभिसारी होता है कि आप एक ही तरीके से, आपके पास कोई भी समस्या आए आप एक ही तरीके से सोचे जा रहे हो, सोचे जा रहे हो उसके लिए। तो एक ही जब वे होता है हमारे पास तो उसमें क्या हो जाता है, आपका अभिसारी चिंतन हो जाता है। I hope आपको सेशन पसंद आया होगा और जुड़े रहिए। अगर आपको इसी तरीके की वीडियो और भी देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखिएगा और अपना ध्यान रखिएगा। मिलते हैं फिर से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।